नमस्कार, आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं संध्या काल के विषय में। मतलब जो विप्र वर्ग होते हैं, जो द्विजाति वर्ग होते हैं, वो प्रातः काल में और सायं काल में और मध्यान्ह काल में कदाचित जो है वो अपने इष्ट देवता की, भगवान सूर्य नारायण की, परमात्मा देवता की वो आराधना करते हैं, जिसे हम संध्या बंदन इत्यादि से उसे संबोधित करते हैं। बड़े बड़े महात्मा, साधु संत इत्यादि ये सारे जो हैं, जो यज्ञोपवीत धारण किए हुए हैं, वो सारे लोग संध्या काल में संध्या कर्म को संपादित करते हैं। और द्विजातियों के लिए तो ये संध्या जो है प्रतिदिन करने के योग्य बताई गई है। मतलब ऐसे व्यक्ति को प्रतिदिन संध्या करना चाहिए, जो भी उपवीत हो चुका है उसको प्रतिदिन संध्या बंदन अवश्य करना चाहिए, नहीं करने से दोष लगता है। और यदि व्यक्ति यदि द्विजातीय संध्या न, न करते हुए किसी अन्य कार्य को करता है तो वो सारे उसके कर्म जो है निष्फल हो जाते हैं। तो कई लोग संध्या करते हैं, कई लोग आठ बजे करते हैं, दस बजे करते हैं, सुबह स्नान ध्यान इत्यादि से निवृत्त होकर के अपने समयानुसार प्रातः की संध्या, सायं की संध्या, मध्याह्न की संध्या तो कदाचित ही कुछ लोग कर पाते हैं, लेकिन प्रातः की संध्या करते हैं और सायं की भी कुछ लोग संध्या करते हैं। लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो ना तो प्रातः की संध्या करते हैं ना सायं की संध्या करते हैं। तो उनसे निवेदन है मेरा कि वो अवश्य संध्या संध्या करें, क्योंकि देखिए आचार्यों ने कहा है ना कि विप्रो वृक्षः तस्य मूलम च संध्या वेद शाखा धर्म कर्माणि पत्रम। तो जो ब्राह्मण होता है, जो ब्राह्मण वर्ग होता है, जो द्विजाति वर्ग होता है, उसका जो मूल है ना, मतलब ब्राह्मण जो है वो एक उसकी उपमा वृक्ष से दी गई है और उसका मूल क्या है, उसकी जड़ क्या है, संध्या। यदि आपका जड़ मजबूत है तो आपके वृक्ष के जो है ना पत्ते, फूल, फल इत्यादि सभी पुष्पित होंगे, पल्लवित होंगे। तो इसलिए हमेशा जड़ जड़ को बचाने का प्रयास करना चाहिए। तो इसीलिए जो भी द्विजाति है उनको संध्या बंधन अवश्य संपादित करते रहना चाहिए। तो अब हम बात करते हैं कि संध्या का काल क्या होता है, क्योंकि देखिए ज्योतिष शास्त्र के अनुसार तो काल का निर्धारण किया जाता है, दिन कब से प्रवृत्त होगा, अमुक नक्षत्र कब से लगेगा, अमुक तिथि कब होगी, किस तिथि में सूर्य उदय होगा, कितने बजे होगा, ग्रहण कब लगेगा। मतलब जो काल का निर्देश जिससे किया जाता है, काल की वास्तविक सत्ता सूक्ष्मतम इकाई से दीर्घतम इकाई तक का जो काल होता है ना, उसको ले जाने का और उसको जानने का जो एक साधन होता है वो हमारे पास होता है ज्योतिष शास्त्र। क्योंकि देखिए ज्योतिष शास्त्र काल विधायक शास्त्र माना जाता है। तो उसी काल विधायक शास्त्र के अंतर्गत जो है दिन, रात्रि और संध्या भी आती है। संध्या कहने का मतलब ये है कि संधि का वो काल जो है उसको संध्या से संबोधित करना चाहिए और उस काल में किया गया कर्म सांध्य कर्म या संध्या कर्म होता है। जैसे एक यज्ञ होता है, सवन यज्ञ होता है, तो उसी प्रकार से सायं काल में अथवा संधि काल में किया गया जो है ना, संधि काल में किया गया देव उपासना संध्या कर्म से द्योतित होता है। तो अब ये संध्या होती कब है? देखिए, दिन रात्रि को बराबर जो है यदि हम देखें ना तो 24 घटी में चौबीस घंटे में बांटा गया है, मतलब साठ घटियों में उसे बांटा गया, मतलब तीस घटी दिन की, तीस घटी रात्रि की, मतलब ये थोड़ा बढ़ भी जाता है स्थान के अनुसार और ऋतुओं के अनुसार काल में थोड़ा सा भेद जरूर हो जाता है, कभी दिन मान बढ़ जाता है, कभी रात्रि मान बढ़ जाता है। तो यदि एक अहोरात्र की बात करें तो साठ घटी मतलब चौबीस घंटे का एक अहोरात्र होता है और उसमें चार बार संधि होती है। एक सुबह की संधि मतलब जब रात्रि से दिन होता है, दूसरी संधि ठीक मध्याह्न वाली, तीसरी संधि जब दिन से रात्रि परिवर्तित होती है और चौथी संधि जो ठीक मध्य रात्रि की होती है। तो चार संधियां होती है, लेकिन इनमें से जो दो संधि होती है, दिन की मतलब रात्रि से दिन वाली संधि और दिन से रात्रि वाली संधि, ये थोड़ी सी अशुभ मानी जाती है। मतलब ये काल ऐसा होता है ना कि देखिए कहीं भी यदि संधि होगा ना तो वो स्थान या वो काल दुष्ट माना जाता माना जाता है। जैसे मैं बता रहा हूँ, जैसे मान लीजिए नक्षत्रों की यदि संधि होती है, जैसे मान लीजिए अनुराधा ज्येष्ठा, ज्येष्ठा नक्षत्र पर वृश्चिक राशि की समाप्ति होती है, तो जिस भी जातक का ज्येष्ठा नक्षत्र है अथवा वृश्चिक राशि का अंत्य वाला है, तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति को प्राप्त नहीं कर पाता क्योंकि वो संधि स्थान पर जन्म हुआ है। एक और उदाहरण मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लीजिए ये हमारा हाथ है ना, तो ये हाथ यहाँ पर ज्वाइंट है, जैसे यदि हाथ को इधर से मारा जाए ना तो ये कदाचित उतना टूटेगा नहीं या ये उतना बल सहन कर लेगा, लेकिन ये जो संधि स्थान है ना ये उतना सहन नहीं कर पाएगा और ये अलग हो जाएगा उतनी ही मार पड़ने पर। तो ठीक वैसे ही जब भी काल की संधि होती है ना तो वो काल व्यक्ति को जागृत होकर के देवी उपासना में, देवताओं की आराधना में उसको व्यतीत करना चाहिए। तो संध्या का काल कब होता है? तो देखिए आचार्यों ने कहा है मुहूर्त चिंतामणि में तो ऐसा कहा है ना कि संध्या का जो काल होता है वो तीन तीन घटी का होता है, मतलब तीन घटी दिन का और तीन घटी रात्रि की संध्या होती है। मतलब उन्होंने कहा है कि संध्या त्रिनाड़ी प्रमितार्क बिंब, मतलब संध्या जो होती है वो तीन नाड़ी अर्थात तीन घटी की होती है। एक घटी चौबीस मिनट का होता है, दो घटी अड़तालीस मिनट का और तीन घटी लगभग बहत्तर मिनट की होती है। मतलब एक घंटा बारह मिनट का आपका एक संध्या का काल होता है, एक घंटा बारह मिनट। अब ये कब से होगा? तो बता रहे हैं कि प्रातः काल की जो संध्या होती है ना, तो सूर्य के बिंब के आधा उदय होने से बहत्तर मिनट पूर्व वो आपका संध्या का काल होता है। मतलब सूर्य का बिंब जब आपका उदित हो रहा हो, आधा उदित हो रहा हो, तो उससे बहत्तर मिनट पूर्व जो है आपका संध्या काल होगा। मतलब यदि ये मान लीजिए छः बजे आपका सूर्योदय हो रहा है, एक उदाहरण बता रहा हूँ, छः बजे सूर्योदय आपका हो रहा है, तो आप ये मान करके के चलें कि चार बज के अड़तालीस मिनट से आपका प्रातः संध्या का काल प्रवृत्त हो गया और इसी संध्या के काल में आपको संध्या बंधन का कर्म संपादित करना श्रेष्ठ माना जाता है, क्योंकि कहा भी गया है कि उत्तमा तारकोपेता मध्यमा लुप्त भास्करा अधमा सूर्य सहिता प्रातः संध्या त्रिधा स्मृता। तो जब सूर्योदय से लगभग एक घंटे बारह मिनट पूर्व आप देखेंगे ना, तो आकाश में आपको तारे दिखाई देंगे, तो वो काल होता है हमारा संध्या का वास्तविक काल। यदि इसमें करेंगे तो बहुत ही उत्तम है। इसके बाद भी आप करते हैं, किसी भी कारण से संध्या का लोप तो नहीं करना चाहिए, भले ही आप सूर्यास्त सूर्योदय के कुछ समय बाद करें या जब भी आपका समय मिले, लेकिन उसका लोप आपको नहीं करना है, संध्या तो आपको करनी ही है। तो ये हुई आपकी प्रातः काल की संध्या जो तीन घटी की होती है, और वो सूर्य आपके स्थान के अनुसार जो है ना पंचांगों में सूर्योदय दिया रहता है, तो उस सूर्योदय से आप एक घंटा बारह मिनट लगभग बहत्तर मिनट का आप पूर्व का अंतर लेकर के चले, तो उस दौरान आपको संध्या संपादित कर लेनी चाहिए। तो ये हुई प्रातः की संध्या। जब रात्रि से दिन में आप प्रवेश कर रहे हैं तो वो काल जो है ना संधि का काल, इसमें आपको देवताओं की आराधना करनी चाहिए। ये काल अत्यंत पुण्यतम काल माना जाता है, जो कहीं ना कहीं से वो ब्रह्म मुहूर्त से भी संबंध रखता है वो। और इसमें ऑक्सीजन की मात्रा पर्याप्त होती है, पर्यावरण में चारों ओर शांति रहती है, सुकून रहता है, तो उसमें कर लेना चाहिए। अब हम बात करते हैं सायं संध्या का काल। तो देखिए, तो दिन की भी संध्या आपके की तीन घटी की होती है और रात्रि की जो संध्या होती है वो भी तीन घटी की होती है, लेकिन वो सूर्यास्त सूर्य बिंब के आधा डूब जाने से बहत्तर मिनट आगे तक का होता है। मतलब यदि छः बजे आपका सूर्यास्त हुआ, एक उदाहरण बता रहा हूँ, छः बजे आपका सूर्यास्त हुआ तो इसका मतलब सात बज के बारह मिनट तक आपका संध्या का काल होगा, सायं संध्या का काल होगा। छः बजे यदि सूर्यास्त हो रहा है आपके स्थान के अनुसार तो सात बज के बारह मिनट के मध्य आपको संध्या कर लेनी चाहिए। तो ये होता है प्रातः संध्या और सायं संध्या का काल। तो इस संध्या काल में आपको संध्या संपादित कर लेनी चाहिए। यदि काल का अतिक्रमण हो जाता है तो भी आपको संध्या करनी है, संध्या का लोप नहीं करना है। और कई बार तो ऐसा कहा भी गया है ना कि काल का अतिक्रमण हो जाने पर भी विधि विधान से की गई जो संध्या होती है ना, उसका फल प्राप्त नहीं होता है। लेकिन आपको फिर भी परंपरा का निर्वाह करते हुए संध्या वंदन कर्म करना चाहिए। अब मैं बताता हूँ कि जिसका संध्या काल में जन्म हो अथवा जिसका सायं संध्या में जन्म हो अथवा प्रातः संध्या में जन्म हो तो उसका क्या फल होता है। देखिए, प्रातः काल की संध्या में यदि किसी का जन्म हुआ तो ऐसा व्यक्ति सोता बहुत कम है, क्योंकि सूर्योदय काल में लगभग उसका जन्म होगा, उषा काल में उसका जन्म होगा, संध्या काल में उसका जन्म होगा। तो जिसके भी संध्या काल में यदि जन्म है तो ऐसा व्यक्ति बहुत कम सोता है, मतलब रात में यदि दो बजे भी सोए तो उसको नींद सुबह ज़रूर टूट जाती है, मतलब सूर्योदय काल होते होते उसकी नींद टूटनी ही है जिसका भी जन्म संध्या काल में हुआ है। तो ऐसे व्यक्ति को ये ज़रूर आँखों से संबंधित ज़रूर परेशानी ऐसे व्यक्ति को हो जाती है, लेकिन नियम कानून का वो ऐसा व्यक्ति बहुत पक्का रहता है। सायं संध्या में ठीक इससे विपरीत होता है, जैसे सुबह की संध्या में यदि जन्म हो तो ऐसा व्यक्ति जो है उस जगता बहुत जल्दी है, तो ठीक है उसके विपरीत यदि सायं काल की संध्या में जन्म हो तो ऐसा व्यक्ति सोता बहुत जल्दी है, मतलब उसे नींद बहुत आती रहती है, क्योंकि देखिए रात्रि काल में उसका प्रवेश हो रहा है ना, तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा सा रात्रि काल को विशेष मानने वाला हो जाता है, रात्रि काल की महत्ता उसके जीवन में बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो ऐसा व्यक्ति हो सकता है कि रात भर वो जागरण करे, दिन भर वो सोए, तो ऐसी स्थिति हो सकती है, लेकिन ऐसा व्यक्ति सोता बहुत ज़्यादा है जिसका भी सायं संध्या में जन्म होता है। तो तो ये होता है संध्या काल का, मतलब ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सटीक संध्या के काल मतलब निर्धारण जो है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप इस वीडियो पर अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। नमस्कार।